Madhya Pradesh के Sagar जिले में Dr Harisingh Gour University को अंतर्राष्ट्रीय webinar रद्द करना पड़ा, वो भी webinar शुरू होने से महज दो घंटे पहले। वेविनार का विषय था cultural and linguistic hurdles in achievement of scientific temper. अंग्रेजी अखबार इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक Madhya Pradesh Police ने यूनिवर्सिटी के vice-chancellor को चिट्ठी लिखकर चेताया था। कहा था कि अगर webinar में धार्मिक और जातीय भावनाएं आहत की जाती हैं तो कार्रवाई की जा सकती है। इंडियन एक्सप्रेस के मुताबिक Sagar जिले के पुलिस अधीक्षक अतुल सिंह ने 29 जुलाई को यूनिवर्सिटी के कुलपति को webinar के आयोजन को लेकर पत्र लिखा था। उन्होंने लिखा था कि उन्हें webinar में शामिल होने वाले वक्ताओं के इतिहास के संदर्भों पर कथित राष्ट्र विरोधी मानसिकता और जाति आधारित बयानों के बारे में सूचना मिली है। webinar में जिन विषयों पर चर्चा की जानी है उन पर पहले ही समझौता कर लिया जाना चाहिए। SP ने चेताया था कि अगर इस webinar के दौरान किसी भी वजह से धार्मिक और जातीय भावनाएं आहत होती हैं तो आईपीसी की धारा 505 के तहत एक्शन लिया जाएगा। जिन प्रमुख लोगों को इस webinar में आमंत्रित किया गया था उनमें सीएसआईआर के पूर्व मुख्य वैज्ञानिक Gauhar Raza, दिल्ली यूनिवर्सिटी के professor Apoorvanand, IIT Hyderabad के Harjinder Singh और अमेरिका की ब्रिजवाटर स्टेट यूनिवर्सिटी में सहायक प्रोफेसर डॉक्टर असीम हसनैन का नाम शामिल था। ये webinar 30 और 31 जुलाई को होना था। गुरुवार यानी कि 29 जुलाई को जिस दिन SP ने कुलपति को लेटर लिखा, उसी दिन विश्वविद्यालय प्रशासन ने मानव विज्ञान विभाग को केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय को पत्र लिखकर आयोजन की अनुमति मांगने के लिए कहा। प्रोफेसर गौतम को लिखे पत्र में रजिस्ट्रार संतोष सौगौरा ने लिखा था कि मंत्रालय से अनुमति नहीं मिलने पर ऑनलाइन webinar पोस्टपोन कर दिया जाए। पत्र में आगे गौतम और उनकी टीम से कहा गया कि वे इस आयोजन के लिए विश्वविद्यालय के लोगो, नाम या किसी विश्वविद्यालय के मंच का उपयोग करने से परहेज करें। सूत्रों ने कहा कि मानव विज्ञान विभाग ने केंद्रीय मंत्रालय को अनुमति के लिए लिखा, लेकिन प्रतिक्रिया के अभाव में प्रोफेसर गौतम और उनकी टीम को webinar रद्द करना पड़ा। इस मामले में कुलपति की ओर से कोई बयान नहीं आया है। एबीवीपी ने webinar में शामिल हो रहे वक्ताओं के विरोध में 22 जुलाई को एक ज्ञापन सौंपा था। SP को लिखे पत्र में एबीवीपी के Sagar जिला समन्वयक श्रीराम रिचारिया ने कहा था, webinar के दो वक्ता Gauhar Raza और professor Apoorvanand राष्ट्र विरोधी मानसिकता के हैं और इस तरह की गतिविधियों में शामिल हैं। अपूर्वानंद को दिल्ली दंगों में शामिल पाया गया और इसके लिए उनसे पूछताछ की गई। Gauhar Raza ने आतंकी अफजल गुरु के लिए अजमल प्रेम कविता लिखी है। SP का कहना है कि विश्वविद्यालय को केवल webinar रिकॉर्ड करने और ये सुनिश्चित करने के लिए कहा गया था कि इसके आयोजन से पहले कॉलेज के भीतर सभी वर्गों के बीच आपसी सहमति हो। उन्होंने कहा, जबकि संगोष्ठी पर आपत्ति करने वाला पत्र एक विशेष संगठन का था। हमारे पास अपनी खुफिया रिपोर्ट थी जिसमें कहा गया था कि कई अन्य लोग वेबिनार से असहज थे। इसे एक विशेष जाति या समुदाय को लक्षित करने के रूप में माना जा रहा था और इसे ध्यान में रखते हुए पत्र लिखा गया था जिसमें आयोजकों को सतर्क रहने के लिए कहा गया था, क्योंकि वेबिनार एक सार्वजनिक मंच है। इंडियन एक्सप्रेस से बातचीत में अपूर्वानंद ने कहा कि पुलिस एबीवीपी को चुप रहने के लिए कहने के बजाय आयोजकों के खिलाफ हो गई, जो बहुत दुखद है। कुलपति पुलिस को ये कहते हुए वापस लेटर लिख सकते थे कि ये हमारा मसला है। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी डेविड ने। शुक्रिया।